RBI की जॉब एक बहुत ही रिस्पेक्टिट और एक बहुत ही अच्छी सहली वाली जॉब है तो अगर आप RBI में जॉब लेना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिए और मैं सिर्फ 5 मिट के अंदर आपको बताऊंगा कि आप RBI के अंदर कैसे जॉब ले सकते हैं तो अगर आप फर्स ताइम इस चैनल पर आएं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को क्योंकि इस चैनल पर हम आपके करियर से डिटीड प्रॉब्लम जितनी भी है वो सारी सॉल्व करने का ट्राइ करते हैं तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं RBI के अंदर जो जॉब ओपनिंग निकलती है उसका प्रोफाइल क्या होता है RBI के अंदर बस दो ही टाइप की जॉब निकलती है फर्स्ट है RBI असिस्टेंट की सेकेंड है ओफिसर इन ग्रेट बी इसके लावा RBI के अंदर बहुत ही हाई लेवल पर जॉब निकलती है जैसे RBI गवर्नर हो हमारे किसी काम की नहीं है तो बेसिकली यह दो ही टाइप के प्रोफाइल है जिसकी हम आज बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं RBI असिस्टेंट के बारे में तो जो RBI असिस्टेंट होते हैं वो जो day to day operation होता है RBI का इन डिफरेंट जो इनके जो center है पूरे all over इंडिया में वो उसके अंदर help करते हैं तो अगर आपको RBI असिस्टेंट बनना है तो फिर उसके लिए minimum जो qualification होने चाहिए वो है आप graduate होने चाहिए with 50% marks तो अगर आपके 50% से कम marks है तो आप apply नहीं कर सकते जो एक और जो criteria है वो है age का जो minimum age है वो है 20 साल और जो maximum age है वो है 28 साल पास साल का relax मिलता है SC और SC student के लिए और तीन साल का मिलता है OBC students के लिए अब हम बात कर लेते हैं इसकी vacancy कितने निकलती है तो जो इसकी vacancy निकलती है वो all over India basis पे निकलती है जैसे 2019 में इसकी 623 vacancies निकली थी तो आप खुद देख सकते हैं कि इसकी demand बहुत जादा है और supply ब बहुत कम है इसलिए बहुत एक competitive exam हो जाता है अब हम बात कर लेते हैं से exam format के बारे में इसके अंदर तीन exam का step होता है first होता है pre exam उसके बाद आता है main exam उसके बाद होता है आपका language test तो जो pre exam के अंदर जो subject होते हैं वो होते है English, Numeric Ability, Reasoning Ability अगर आप यह लेवल 1 क्रॉस क पर जाते हैं उसके अंदर different subject होते हैं वो होते है reasoning, English, Numeric Ability, General Awareness और competitive knowledge और अगर आप main भी clear कर देते हैं तो फिर उसके आदा आपका एक language test होता है language test आपका local language भी हो सकता है या फिर English में भी हो सकता है depend on आपकी choice के उपर यह depend करता है अब हम बात कर लेते हैं salary की जो इनकी enhanced salary होती है starting में वो around 32,000 रुपे होती है to be very exact होती है 32,124 रुपे पर मन्त अब हम बात कर लेते हैं officer grade B के बारे में जो officer grade B के अंदर open निकलती है वो तीन category में निकलती है first है general then आती है economics then आती है maths and stats तो ज general के अंदर आपको criteria होता है वो minimum आपके 60% होने चाहिए bachelor's के अंदर then officer in grade B DEPR के अंदर आपको master degree होने चाहिए economics के अंदर quantitative economics या math economics के अंदर और आपके minimum 55% marks होने चाहिए master's के अंदर then जो third type की opening निकलती है वो होती है officer in grade B DSIM यह maths वाले student के लिए होती है तो जिन्होंने masters की ह होती है stats में maths के अंदर वो इसके अंदर apply कर सकते है और इसके अंदर भी minimum 55% marks आपके होने चाहिए अब हम बात कर लेते हैं age की तो इसमें जो age limit है वो है 21 years to 30 years for general category and plus 5 years for SCST students तो अब देख लेते हैं कि number openings कितनी होती है तो 2019 में जो opening थी वो 166 थी जो divide होती है इन तीनों category के अ अंदर तो जो इसके अंदर opening निकलती है वो बहुत कम होती है और इसकी demand बहुत जादा है क्योंकि इसका जो salary package है वो बहुत जादा अच्छा है तो जो हम salary की बात कर लेते हैं जो salary इनको मिलते है starting में हो मिलते है 75,800 रुपे तो आप देख सकते हैं कि इतनी अच्छी salary आपक सेम होते हैं English, math, reasoning और जो means के subject होते हैं वो यह होते हैं paper 1 economics and social issue, paper 2 English and paper 3 financial and management studies और इसके बाद अगर जो clear कर लेते हैं main उनका होता है interview और जो interview क्लियर करने के बाद जो student आते हैं उनका final selection होता है RBI जाइं करते हैं as a officer grade 2 तो इस सारी information थी RBI के बारे में still आपको कोई question है तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कीज़े चैनल को और शेर कीज़े इस वीडियो को अपने friends के साथ, thank you